उत्रकंड की राज़ानी देहरादूर में NGT के आदेश के बाद मलिन बस्तियों में अतिक्रमन पर एक बार फिर से कारवाई शुरू हो गई है राजपुर के काठ बंगला शेत्र में सोमवार सुभा प्रशासन ने अतिक्रमन तोड़ने की कारवाई शुरू की जिसका इस्थानी लोगों ने जम कर विरोत किया उनका कहना है कि सरकार ने 2016 के बाद का आधार लिया है वो ठीक नहीं है बहुत कैसे लोग हैं जो अपने घरों में बिजली पानी का कनेक्शन नहीं लगा पाए उनके घरों के लिए अन्य प्रवांट पत्र के आधार पर छूट दी जानी चाहिए जो जियो लागू हुआ था संदोजार 16 के लिए हुआ था लेकिन यहां पर जो अतिकरमन को तोड़ा गया है बिना किसी वज़ा से वो संदोजार 14 वाले भी तोड़े गया है और मेरे साथ यह खड़े इनके 14 के हैं 12 के हैं कुछ लोगों को तो ऐसी की मतलब जवर्दस्ती तोड़ते चले जा रहे हैं और अधिकारी ऐसा रिखें कि बिल्कुल किसी की नहीं सुन रहे हैं हमारे लिश्ट में नाम है आप हमें बताइए हम चिनित करा के खुद आपके साथ कॉपरेट करेंगे उसे तुड़वाएंगे जो गलत है लेकिन इनुने सही को सही और गलत को गलत करके एक दोरे से सबको तोड़ते चले जा रहे हैं किसी की नहीं सुन रहे हैं